Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, जब भी हम कोई नई Bike खरीदते हैं तो Bike से जुड़ी हुई कुछ एसेसरीज है जो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि showroom के द्वारा हमें फ्री में दिया जाएगा। इनमें जो सबसे पहला एसेसरी है वो है Helmet. हर कोई चाहता है कि एटलीस्ट एक Helmet तो Bike के साथ फ्री में मिल ही जाए। नेक्स्ट है crash गार्ड, जिसे बहुत से लोग leg guard कहते हैं। अगला है engine guard, जो कि इंजन के प्रोटेक्शन के लिए बहुत जरूरी होता है। इसके अलावा है hand guard और lever guard, जो कि राइडर के प्रोटेक्शन के लिए जरूरी होता है। और फाइनली है rear mudguard, जो कि बरसात के टाइम पे बहुत ही काम में आ जाता है। अब दिक्कत की बात यह है कि कुछ कंपनी के बाइक्स में हमें फ्री एसेसरीज मिलती है, जबकि कुछ कंपनी के Bike में हमें कोई भी फ्री एसेसरी नहीं मिलती है। और इसी से जुड़ा हुआ एक सवाल Instagram में मुझे महादेव जी ने पूछा। इन्होंने पूछा है कि New Bike परचेस के टाइम में showroom वालों को क्या-क्या एसेसरीज देना पड़ेगा, अगर ना दे तो क्या कदम लेना चाहिए, इसके बारे में वीडियो बनाए जल्दी। अब मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, ये इनका जो सवाल है वो बहुत ही जेन्युइन है, क्योंकि रिसेंटली अभी मेरे भाई ने आर ई क्लासिक 350 खरीदा, मैंने भी BMW G three ten R खरीदा और इस तरह का एक्सपेक्टेशन तो होता ही है। तो इन फ्री एसेसरीज को लेकर कोई नियम है कि नहीं है और क्या हम लोग कोई एक्शन ले सकते हैं, इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। साथ ही अगर आपको भी इस तरह का कोई भी डाउट है तो आप Instagram में मुझे मैसेज कर सकते हो। MECHANICAL TECH Hindi के नाम से Instagram आईडी है। साथ ही Instagram में चैनल को जरूर से फॉलो कर ले, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले अगर हम लोग नियम की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि कस्टमर को नए Bike के साथ कौन-कौन सी एसेसरीज फ्री में देना है, इसको लेकर सरकार ने अभी तक कोई भी नियम नहीं बनाया है। हालांकि नियम होना जरूरी है, लेकिन अभी ये नियम है नहीं। अब नियम नहीं होने की वजह से जो बातें हैं, जो फ्री एसेसरीज का जो केस है वो पूरी तरह से Automobile कंपनीज के ऊपर में डिपेंडेंट हो जाता है। लेकिन यहाँ पे भी दिक्कत है कि जितने भी टू व्हीलर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उनका भी कोई यूनिवर्सल लॉ, यूनिवर्सल रूल नहीं है, जिसके वजह से इस मामले में हर एक कंपनी का अपना अलग-अलग राय है, जिसके वजह से आपको कुछ कंपनी के Bike में engine guard और crash गार्ड दोनों देखने को मिलते हैं, कुछ कंपनी के Bike में सिर्फ crash गार्ड मिलता है और कुछ कंपनी के Bike में तो इंजन और crash गार्ड दोनों ही नहीं मिलता है। अब मैं आपको यहाँ पे ये क्लियर कर दूं कि चूंकि सरकार का नियम नहीं है, Automobile कंपनीज का कोई यूनिवर्सल लॉ नहीं है, इसलिए ये जो फ्री एसेसरीज का जो पूरी तरह से मामला है वो पूरी तरह से मैं आपको बता दूं कि डीलरशिप के ऊपर में ही डिपेंडेंट होता है, जो showroom के ऊपर में डिपेंडेंट होता है जहां से हम लोग Bike को परचेस करते हैं, और इसी का फायदा कुछ कुछ showroom वाले उठा लेते हैं। मैं आपको बता दूं कि जब मेरे भाई ने आर ई क्लासिक 350 खरीदा तो उसे एक Helmet फ्री में दिया गया। जब मैंने BMW G three ten R खरीदा तो उस Bike के साथ मुझे एक भी कोई भी एसेसरी फ्री में नहीं मिली। मैं रिसेंटली अभी KTM का showroom भी गया था और वहां पे मुझे बताया गया कि KTM 390 Duke के साथ engine guard, crash गार्ड और hand guard ये तीनों चीज फ्री में मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं कि पूरी तरह से ये showroom पे डिपेंड करता है और कई बार showroom वाले अपने सेल्स को बढ़ाने के लिए या जब कोई फेस्टिवल का सीजन होता है उस वक्त या आसपास का जो बाकी कंपनीज के showroom है उसके कंपटीशन को देखते हुए ऑफर निकालते रहते हैं और इनमें से कुछ कुछ एसेसरीज या ज्यादातर एसेसरीज जो है वो फ्री में कस्टमर को एज अ गिफ्ट ऑफर के तौर पे दे देते हैं।
साथ ही कई बार एडिशनल एसेसरीज भी मिल जाता है, जिसमें है riding shoes, riding gloves, riding jacket या जो क्लीनिंग किट है वो भी मिल जाता है। अब मैं यहाँ पे आपको फाइनली बताना चाहूँगा कि नियम नहीं होने की वजह से आपको अगर अपने Bike के साथ कोई भी एसेसरी फ्री में नहीं मिलता है तो टेक्निकली आप कोई भी हायर अथॉरिटी में एक्शन नहीं ले सकते हैं, कंप्लेन नहीं कर सकते हैं। और बहुत बार क्या होता है कि कस्टमर जो है वो सेल्समैन या सेल्स एग्जीक्यूटिव से बहस भी करने लगते हैं कि मुझे मेरी Bike के साथ ये एसेसरीज फ्री में नहीं मिला, तो ऐसा करके अभी कोई फायदा नहीं है। मैं तो यही कहूंगा कि सरकार को इस बारे में देखना चाहिए और सरकार को एक नियम बनाना चाहिए, एक लॉ बनाना चाहिए, क्योंकि जब सरकार नियम बनाएगी तो Automobile कंपनीज उन्हें फॉलो करेगी, जो डीलरशिप है, जो शोरूम है वो भी उन्हें फॉलो करेंगे और सबसे ज़्यादा बेहतर हम लोगों को हो जाएगा, हम कंज्यूमर्स को हो जाएगा, क्योंकि हम ये दिमाग में हमारा हो पाएगा कि हम जब नई Bike को खरीदेंगे तो हमें कौन कौन सी accessories as per law free में मिलने वाली है। तो उम्मीद है कि सरकार इसके बारे में जरूर से कोई ना कोई एक्शन लेगी और कोई ना कोई लॉ बनाएगी, लेकिन जब तक लॉ नहीं है तब तक हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर कोई ऑफर हो तभी हमें फ्री एसेसरीज मिल सकता है। तो फ्रेंड्स ये डाउट बहुत से लोगों को होता है। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी से आपको इस बारे में समझने में हेल्प हुआ होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.